हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो आइए बच्चों, आज हम संज्ञा के विकारी तत्व जान लेते हैं। क्या है इसके अंदर, इस अध्याय को पढ़कर समझेंगे। संज्ञा एक विकारी शब्द है। इसमें लिंग, वचन तथा कारक के कारण परिवर्तन या विकार आ जाता है। जैसे लड़का पाठ पढ़ रहा है, लड़की पाठ पढ़ रही है, लिंग के कारण परिवर्तन आया। लड़के पाठ पढ़ रहे हैं, वचन के कारण आया परिवर्तन। लड़के के द्वारा पाठ पढ़ा जा रहा है, इसमें कारक के कारण परिवर्तन आया। तो बच्चों, इस प्रकार संज्ञा के तीन विकारी तत्व होते हैं, लिंग, वचन और कारक। आइए इन्हीं के विषय हम जानेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे लिंग के विषय में। लिंग को जानने के लिए चित्रों को माध्यम बनाते हैं। दो चित्र हमारे सामने हैं। पहले चित्र में धोबी कपड़े धो रहा है और दूसरा वाक्य है इसी में धोबिन कपड़े सुखा रही है। दूसरे चित्र में सेठ जी मिठाई खा रहे हैं, सेठानी जी श्रृंगार कर रही हैं। तो बच्चों, इन वाक्यों में धोबी व सेठ जी से पुरुष जाति का तथा धोबिन व सेठानी जी से स्त्री जाति का बोध हो रहा है। इसका ज्ञान हमें लिंग के द्वारा होता है। अर्थात अर्थात शब्द का वह रूप जो पुरुष या स्त्री जाति का बोध कराता है लिंग कहलाता है। लिंग के दो भेद होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। पुल्लिंग पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्द पुल्लिंग कहलाते हैं, जैसे लेखक, नायक, शेर। स्त्रीलिंग स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं, जैसे लेखिका, नायिका, शेरनी आदि। ये तो है हमारे लिंग, जिसके दो भेद हैं। तो आइए बच्चों, लिंग की पहचान भी जान लेते हैं। तो सबसे पहले हम पुल्लिंग की पहचान जानेंगे कैसे की जाती है। उसके लिए कुछ नियम है। इसका पहला नियम है, जिन शब्दों के अंत में अ आता है, जैसे मन, मैल, नल, जग, सर्प, उपवन, खेल, संसार, वन आदि, ये सब क्या होते हैं? पुल्लिंग शब्द होते हैं। दूसरा नियम है, जिन शब्दों के अंत में आ आता है, जैसे मोटा, पैसा, थैला, लोटा, खोटा, कपड़ा, चमड़ा, छोटा आदि, ये सब पुल्लिंग होते हैं। जिन शब्दों के अंत में आव आता है, जैसे बचाव, चढ़ाव, बहाव, लगाव, छिपाव, खिंचाव आदि, ये भी सब पुल्लिंग होते हैं। और जिन शब्दों के अंत में अख, पा, आवा, ईला, त्व, न या पन प्रत्यय लगे हों, जैसे कि अक में शब्द आते हैं नायक, चालक, पूजक, बालक, लेखक, शिक्षक, गायक। पा से शब्द आते हैं जैसे बुढ़ापा, मोटापा, खुरपा, पुजापा। ऐसे आवा से बनते हैं शब्द भुलावा, पहनावा, चढ़ावा, दिखावा, छलावा, पछतावा। ईला से शब्द बनते हैं रंगीला, शर्मीला, रसीला, खर्चीला, चमकीला। तो ऐसे शब्द बनते हैं ममत्व, सतित्व, कवित्व, अपनत्व, महत्व, गुरुत्व, देवत्व और नारित्व। नौ से बनने वाले शब्द हैं यौवन, झाड़न, ढक्कन, मैमन, बेलन आदि। पन से शब्द बनते हैं अपनापन, बचपन, परायपन, बड़प्पन और पागलपन। ये सब पुल्लिंग शब्द होते हैं। इसी तरह अगला नियम है इसका।
कि बड़ी, बेडोल, भारी भरकम और मोटी वस्तुएँ, जैसे जंगल, ट्रक, बोरा, बंडल, कूड़ा, गट्ठर, रस्सा, पर्वत, डिब्बा, लक्कड़ आदि, ये सब क्या होते हैं? पुल्लिंग में आते हैं। शरीर के कुछ अंग पुल्लिंग होते हैं, जैसे दांत, अंगूठा, कंधा, घुटना, हृदय, सिर, पैर, बाल, मस्तक, नाखून आदि पुल्लिंग होते हैं। वर्णमाला के कुछ वर्ण भी पुल्लिंग है, जैसे अ, आ, उ, ऊ, ए, ऐ, क, च, ट, त, प, र, ह, ये सब क्या है? पुल्लिंग होते हैं। लेकिन कुछ अपवाद भी हैं, जैसे ई, ई और री, ये क्या होते हैं? स्त्रीलिंग होते हैं। ऐसे ही आगे है अरबी फारसी के भी कुछ शब्द जिनके अंत में ये प्रत्यय लगे होते हैं, जैसे कि खाना प्रत्यय लग गया, ये पुल्लिंग में कहलाया, दवा खाना, डाक खाना, जेल खाना, पागल खाना। दान प्रत्यय लगा, खानदान, कमलदान, इत्रदान, पीकदान, फूलदान, ये पुल्लिंग शब्द होते हैं। और ऐसे शब्द जिनके अर्थ में वाला, एरा या आर आता हो, वो भी पुल्लिंग होते हैं। जैसे वाला, सब्जी वाला, चाय वाला, पान वाला, दूध वाला, फल वाला। एरा आएगा, चचेरा, फुफेरा, ममेरा, लुटेरा, सपेरा, कमेरा। आर आएगा, विस्तार, लुहार, कहार, सुनार। तो ये सब पुल्लिंग होते हैं। आगे है जिन तत्सम शब्दों के अंत में त्र, ख या ज आता है, जैसे त्र आया, शस्त्र, अस्त्र, शास्त्र, चरित्र, पात्र, नेत्र, ये सब क्या है? पुल्लिंग। ख आएगा अंत में, जैसे सुख, दुख, लेख आदि, ये भी पुल्लिंग है। ज आएगा, जलज, मनुज, दनुज, सरसिज, ये सब पुल्लिंग ही आते हैं। ऐसे प्राणियों के समुदाय भी पुल्लिंग होते हैं, जैसे परिवार, संघ, समाज, कुटुंब, झुंड, दल, समूह, ये सब पुल्लिंग शब्द हैं। जल और स्थल भाग, ये भी पुल्लिंग होते हैं, जैसे तालाब, सागर, पर्वत, पठार, नगर, ग्राम, सब पुल्लिंग है। कुछ सामासिक शब्द भी पुल्लिंग है, जैसे विद्यालय, पुस्तकालय, ध्वजदंड, सभा मंडल या सेनापति, ये सब क्या है? पुल्लिंग है। और कुछ अन्य वस्तुएँ भी पुल्लिंग में आती हैं, जैसे अनाज, जिसमें चावल, गेहूँ, चना, तिल, मटर, मक्का, बाजरा, जौ, ये सब पुल्लिंग है। लेकिन ज्वार, उड़द और अरहर, ये क्या है? स्त्रीलिंग है। ग्रह पुल्लिंग होते हैं, जैसे सूर्य, चंद्र, राहु, केतु, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि आदि। लेकिन पृथ्वी क्या है? ग्रह, ये स्त्रीलिंग है। द्रव भी पुल्लिंग होते हैं, जैसे तेल, घी, दूध, पेट्रोल, पानी, ये सब क्या है? पुल्लिंग है। लेकिन कॉफी, चाय और लस्सी क्या है? ये स्त्रीलिंग है। ऐसे ही देश के नाम भी पुल्लिंग होते हैं, भारत, चीन, Japan, Nepal, America, England, France. लेकिन श्रीलंका इसका अपवाद है, श्रीलंका जो होता है वो स्त्रीलिंग होता है। पर्वतों के नाम भी पुल्लिंग होते हैं, जैसे हिमालय, सुलेमान, हिंदुकुश, अरावली, विंध्याचल, यूराल आदि। पेड़ के नाम भी पुल्लिंग होते हैं, पीपल, शीशम, अशोक, आम, जामुन, नीम, बरगद। लेकिन इमली और मौलसिरी का जो पेड़ है ये स्त्रीलिंग होता है। जैसे मास के नाम भी पुल्लिंग होते हैं, जैसे फरवरी, मार्च, अप्रैल, जून, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, चैत्र, बैसाख, ज्येष्ठ आदि। लेकिन इसका भी अपवाद है, जनवरी, मई और जुलाई ये क्या होते हैं? स्त्रीलिंग होते हैं।
वार भी पुल्लिंग होते हैं, जैसे सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। रत्न पुल्लिंग होते हैं, पुखराज, नीलम, पन्ना, हीरा, मोती, मूँगा। केवल मणि जो है वो, ये रत्न जो है वो क्या होता है, ये स्त्रीलिंग होता है। धातुएँ भी पुल्लिंग होती हैं, जैसे लोहा, पीतल, सोना, सीसा, स्टील, तांबा आदि। लेकिन चांदी धातु जो है वो स्त्रीलिंग होती है। सागर पुल्लिंग होते हैं, लाल सागर, भूमध्य सागर, प्रशांत सागर, हिंद महासागर, ये सारे क्या होते हैं, पुल्लिंग में आते हैं। तो ये तो हमने पुल्लिंग की पहचान जान ली। अब जानेंगे हम स्त्रीलिंग की पहचान। अर्थात जिन शब्दों के अंत में ई आता हो, जैसे साड़ी, प्यारी, नदी, चिट्ठी, कॉपी, गाड़ी आदि। जिन तत्सम शब्दों के अंत में आ या उ आता है, जैसे आया, अबला, माला, प्रिया, तनुजा, प्रियतमा आदि। उ आया, वायु, आयु, मृत्यु, ऋतु आदि, ये सब क्या है, स्त्रीलिंग है। और जिन शब्दों के अंत में आरी, आई, आवट, आहट, इका, त, री, ह, इया, वती या मती प्रत्यय लगे हों, वो स्त्रीलिंग होते हैं शब्द। जैसे आरी शब्द से बनेंगे शब्द, आरी प्रत्यय से नारी, चिंगारी, सुपारी, पिचकारी। आई से बनेंगे शब्द पढ़ाई, लिखाई, बुनाई, पिटाई, भलाई, मिठाई। आवट से बनेंगे थकावट, मिलावट, सजावट, बनावट। ये सारे शब्द क्या है, स्त्रीलिंग है। आवट से शब्द है घबराहट, चिकनाहट, कड़वाहट, मुस्कुराहट। इका से सेविका, गायिका, पाठिका, लेखिका, नायिका। त से प्रत्यय से शब्द बनेंगे रात, चाहत, मुलाकात, खपत, कीमत, ताकत। री से शब्द बनेंगे परी, डोरी, छतरी, कबूतरी। ह से बनेंगे सुबह, राह, चाह, सलाह, कलह, परवा। ईया से शब्द बनेंगे खड़िया, बुढ़िया, बिटिया, गुड़िया, पुड़िया, चिड़िया। वती से शब्द बनेंगे पुत्रवती, सौभाग्यवती, बलवती, धनवती। मती से शब्द बनेंगे श्रीमती, आयुष्मती और बुद्धिमती। तो ये सारे शब्द क्या होते हैं, स्त्रीलिंग होते हैं। भाषाओं के नाम भी स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे बांग्ला, हिंदी, मणिपुरी, असमी, रूसी, जापानी, मलयालम, सब स्त्रीलिंग है। तिथियों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं, प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, पंचमी, षष्ठी। लिपियों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं, देवनागरी, गुरुमुखी, रोमन, फारसी। बोलियों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे राजस्थानी, हरियाणवी, बुंदेली, गढ़वाली, मारवाड़ी आदि। शरीर के कुछ अंग भी स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे जीभ, आंखें, मूछ, ठोड़ी, उंगलियां, गर्दन आदि। नदियों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे गोदावरी, झेलम, नर्मदा, गंगा, यमुना, रावी, सतलुज आदि। अब इसमें याद रखने वाली बात भी है, वो बात यह है कि अप्राणीवाचक शब्दों में जीवन नहीं होता है, इसलिए इनका लिंग पहचानने में कठिनाई होती है। इन शब्दों का लिंग पहचानने के लिए इनके साथ लगी क्रियाओं या विशेषण शब्दों पर ध्यान देना आवश्यक होता है। जैसे पंखा नया है, नया आ पुल्लिंग। घड़ी नहीं है, घड़ा टूट गया, सुराही टूट गई।
कुछ शब्द ऐसे भी हैं जैसे प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, राज्यपाल, मैनेजर, डॉक्टर, इंजीनियर आदि। ये पुल्लिंग या स्त्रीलिंग दोनों रूपों में समान प्रयोग होते हैं। ये शब्द उभयलिंग शब्द कहलाते हैं, अर्थात ये स्त्री जाति और पुरुष जाति दोनों के लिए समान रूप से आते हैं। अब जानेंगे हम लिंग परिवर्तन के नियम। तो बच्चों, पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाने के कुछ नियम है। पहला नियम है अ को आ करके, जैसे अ के साथ आ की मात्रा लगा दो, जैसे अध्यक्ष का अध्यक्षा, प्रिय का प्रिया, अग्रज का अग्रजा, सुत का सुता, शिष्य का शिष्य, पूज्य का पूज्य, विमल का विमला, वृद्ध का वृद्धा, छात्र का छात्रा, भवदीय का भवदिया, निर्मल का निर्मला और आचार्य का आचार्य। दूसरा है आ को ईया करके स्त्रीलिंग शब्द बनाया जाता है, जैसे चूहा चूहिया, बेटा बिटिया, चीड़ा चिड़िया, कुत्ता कुतिया, बूढ़ा बुढ़िया, गुड्डा गुड़िया, लोटा लुटिया और डिब्बा डिबिया। तीसरा है आणी या आनी जोड़कर, जैसे इंद्र इंद्राणी, वरुण वरुणानी, रुद्र रुद्राणी, देवर देवरानी, नौकर नौकरानी, भव भवानी, मेहतर मेहतरानी, सेठ सेठानी, मुगल मुगलानी, जेठ जेठानी। और चौथा है आइन जोड़कर, जैसे हलवाई का हलवाइन, बाबू का बुबुआइन, गुरु का गुराइन, दुबे का दुबाइन। ऐसे ही लाला का ललाइन, शुल्क का शुक्लाइन, पंडित का पंडिताइन, चौबे का चौबाइन, बनिया का बनियाइन, चौधरी का चौधराइन। पांचवा है वान को वती और मान को मती करके, जैसे बलवान का बलवती, भगवान का भगवती, धनवान का धनवती, आयुष्मान का आयुष्मती, ज्ञानवान का ज्ञानवती, गुणवान का गुणवती, भाग्यवान का भाग्यवती, श्रीमान का श्रीमती, सत्यवान का सत्यवती, पुत्रवान का पुत्रवती। छठा है अ या ई को इन करके, जैसे पुजारी का पुजारिन, धोबी का धोबिन, तेली का तेलिन, कहार का कहारिन, सुनार का सुनारिन, पापी का पापिन, लुहार का लुहारिन, बाघ का बागिन, दर्जी का दर्जिन, नाई का नाइन, माली का मालिन, नाती का नातिन। और सातवां है ई जोड़कर, जैसे का मामा का मामी, मुर्गा का मुर्गी, दादा का दादी, घोड़ा का घोड़ी, लड़का का लड़की और बकरा का बकरी। ऐसे ही आठवां है अक को इका करके, जैसे अध्यापक का अध्यापिका, शिक्षक शिक्षिका, निवेदक निवेदिका, नायक नायिका, गायक गायिका, उपदेशक उपदेशिका, सेवक सेविका, चालक चालिका। नौवां है नी जोड़कर, जैसे भील भीलनी, सिंह सिंहनी, ऊंट का ऊँटनी, मोर मोरनी, बटोर बटोरनी, रिछ रिछनी, जादूगर जादूगरनी, जाट जाटनी। और दसवां है नर एवं मादा जोड़कर।
जैसे भेड़िया का स्त्रीलिंग मादा भेड़िया, चीता का मादा चीता, खरगोश का मादा खरगोश और कौवा का मादा कौवा। ऐसे ही नर कोयल का स्त्रीलिंग कोयल, नर मछली का मछली है स्त्रीलिंग, नर मक्खी का मक्खी स्त्रीलिंग, नर तितली का तितली स्त्रीलिंग है। और ग्यारहवां आया है पूर्ण परिवर्तन करके, जैसे कि राजा का रानी स्त्रीलिंग है, बैल का गाय, युवक का युवती, ससुर का सास स्त्रीलिंग, वर का वधू, वीर का वीरांगना, पिता का माता, पुरुष का स्त्री, सम्राट का सम्राज्ञी, नेता का नेत्री, विद्वान का विदुषी और कवि का कवित्री है स्त्रीलिंग शब्द। तो बच्चों, हमने लिंग की पूरी जानकारी ले ली है। अब हम जानकारी लेंगे वचन की। वचन किसे कहते हैं? तो बच्चों, व्याकरण में संख्या का बोध कराने वाले शब्द वचन कहलाते हैं। जैसे हमारे, हम दो कॉलम लेंगे, दो खंड, क खंड और ख खंड। क खंड में नव्या ने पत्रिका खरीदी, ख खंड में नव्या ने पत्रिकाएं खरीदी। बालिका नाच रही है, बालिकाएं नाच रही है। क्यारी में लगी कली खिल रही है, क्यारी में लगी कलियां खिल गई हैं। स्टेशन पर गाड़ी खड़ी थी, स्टेशन पर गाड़ियां खड़ी थी। तो बच्चों, खंड क में जो शब्द हैं पत्रिका, बालिका, कली और गाड़ी, ये वचन के एक होने का बोध करा रहे हैं। और खंड ख में पत्रिकाएं, बालिकाएं, कलियां और गाड़ियां, ये वचन के बहुवचन होने का हमें बोध करा रहे हैं। अर्थात अर्थात शब्द के जिस रूप से उसके एक या एक से अधिक होने का बोध होता है उसे वचन कहते हैं। चलिए वचन के भेद जानें अब। तो बच्चों, वचन के दो भेद होते हैं, आपको पता होगा, एक वचन और बहुवचन। एक वचन शब्द के जिस रूप से किसी एक वस्तु, पदार्थ, प्राणी या व्यक्ति का बोध होता है उसे एक वचन कहते हैं। जैसे घड़ी, कुर्सी, खिलौना, बंदरिया, इससे हमें पता लग रहा है ये वस्तुएं एक है। दूसरा है बहुवचन। शब्द के जिस रूप से एक से अधिक वस्तुओं, पदार्थों, प्राणियों या व्यक्तियों का बोध होता है उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे घड़ियां, कुर्सियां, खिलौने, बंदरियां आदि। अब इसमें याद रखने वाली बात यह है, संख्या के आधार पर वचन के दो भेद और भी माने गए हैं, गणनीय वचन और अगणनीय वचन। गणनीय वचन, जिन वस्तुओं की गिनती की जा सकती है उन्हें गणनीय वचन कहते हैं, जैसे बस्ता, टोपियां, पेंसिलें आदि। और अगणनीय वचन अर्थात जिन वस्तुओं की गिनती नहीं की जा सकती बल्कि मापतोल की जा सकती है उन्हें अगणनीय वचन कहते हैं, जैसे सोना, पीतल, गेहूं आदि। अब हम करेंगे वचन की पहचान कैसे की जाती है, इसकी जानकारी लेंगे। तो बच्चों, वचन की पहचान मुख्यतः दो प्रकार से होती है। पहला है संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों के द्वारा, दूसरा क्रिया शब्दों के द्वारा। आइए इन्हें भी एक एक करके विस्तार पूर्वक जानें। तो पहले जानेंगे संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों के द्वारा।
बच्चों, वाक्य में आए संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों से एक वचन अथवा बहुवचन का बोध होता है। जैसे मैं कल मुंबई जाऊंगा, एक वचन, हम कल मुंबई जाएंगे, बहुवचन। वह आज मेरे घर आएगा, वह से एक वचन का पता लग रहा है। वे आज मेरे घर आएंगे, वे से बहुवचन का पता लग रहा है। कुत्ता भौंक रहा है, कुत्ता से एक वचन पता लग रहा है। कुत्ते भौंक रहे हैं, कुत्ते से बहुवचन का पता लग रहा है। पेड़ पर चिड़िया बैठी है, पेड़ और चिड़िया से एक वचन का पता लग रहा है। पेड़ों पर चिड़िया बैठी हैं, तो पेड़ों और चिड़िया से हमें बहुवचन का पता लग रहा है। दूसरा है क्रिया शब्दों के द्वारा। बच्चों, कभी-कभी वाक्य में क्रिया शब्दों से एक वचन अथवा बहुवचन की पहचान होती है। जैसे साधु तपस्या कर रहा है, कर रहा है एक वचन, साधु तपस्या कर रहे हैं, कर रहे हैं बहुवचन। मोर नृत्य कर रहा है, कर रहा है एक वचन, मोर नृत्य कर रहे हैं, कर रहे हैं बहुवचन। बालक पढ़ रहा है, पढ़ रहा है एक वचन, बालक पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं बहुवचन। हाथी पानी पी रहा है एक वचन, हाथी पानी पी रहे हैं बहुवचन। इसके अतिरिक्त कुछ शब्द एक वचन में तथा कुछ शब्द बहुवचन में सदैव एक समान रहते हैं। सदा एक वचन में रहने वाले संज्ञा शब्द हैं चांदी, सोना, दूध, पानी, आग, आकाश, स्टील, लोहा, जनता, घी, क्रोध, क्षमा, जल, तेल, प्रेम, मोह, सत्य, झूठ, मिष्ठान, सामान, सहायता, वर्षा आदि, ये सदा एक वचन में रहते हैं। और सदा बहुवचन में रहने वाले संज्ञा शब्द हैं होश, ओठ, प्राण, आंसू, हस्ताक्षर, बाल, लोक दर्शन, ये सदा बहुवचन में प्रयोग होते हैं। चलिए अब एक वचन के स्थान पर बहुवचन का प्रयोग कैसे हो ये भी जान लेते हैं। इसका पहला नियम है, किसी व्यक्ति के प्रति आदर और सम्मान प्रकट करने के लिए एक वचन के स्थान पर बहुवचन का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि जैसे कि कर्ण महान दानवीर थे, यहाँ इन्हें सम्मान देने के लिए कर्ण तो एक ही है, था की जगह थे का प्रयोग हुआ। डॉक्टर शैला रस्तोगी प्रसिद्ध कवयित्री है, कवयित्री का सम्मान करने के लिए बहुवचन का प्रयोग हुआ है। महाराजा हरिश्चंद्र सत्यवादी थे, सम्मान के लिए थे का प्रयोग। हमारे हिंदी के अध्यापक बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, अध्यापक हमेशा सम्माननीय होते हैं, इसीलिए उनके लिए बहुवचन का प्रयोग होता है। तो बच्चों, ये जो वाक्य हमने अभी पढ़े, इसमें कर्ण, डॉक्टर शैला रस्तोगी, महाराजा हरिश्चंद्र और अध्यापक एक वचन शब्द हैं, परंतु इनके प्रति सम्मान व्यक्त करने के लिए बहुवचन क्रियाओं का प्रयोग किया गया है इसमें। दूसरा नियम है इसमें, तू एक वचन शब्द है जिसका बहुवचन तुम है, परंतु आजकल तुम का प्रयोग एक वचन के रूप में ही किया जाता है। जैसे अजय ने रोहन से पूछा, तुम कहाँ जा रहे हो? और इसका तीसरा नियम है, स्वयं को बड़ा दर्शाने हेतु मैं के स्थान पर हम का प्रयोग किया जाता है। जैसे डॉक्टर ने रोगी से कहा, हम कल तुम्हें अस्पताल से छुट्टी दे देंगे, तो यहाँ पर भी हम का प्रयोग किया गया। अब हम जानेंगे बच्चों वचन के परिवर्तन के नियम।
एक वचन शब्दों को बहुवचन में परिवर्तित करने के कुछ नियम होते हैं, जिनके अनुसार ही एक वचन शब्दों को बहुवचन में परिवर्तित किया जाता है। इसका पहला नियम है अंत में आए अ को आए में बदलकर, जैसे दाल का बहुवचन दालें, सड़क सड़कें, कोयल कोयलें, पुस्तक पुस्तकें, दीवार दीवारें, सलवार सलवारें, भैंस भैंसें, राह राहें, छत छतें, कमल कमलें, बहन बहनें, रात रातें, मेज मेजें और कमीज कमीजें इसका बहुवचन है। दूसरा है अंत में आए आ को ए में बदलकर, जैसे बच्चा का बच्चे, पेड़ा का पेड़े, बक्सा का बक्से, सिंघाड़ा का सिंघाड़े, कमरा का कमरे, बस्ता का बस्ते, बेटा का बेटे, पपीता का पपीते, दरवाज़ा का दरवाजे, गमला का गमले, लड़का का लड़के, रसगुल्ला का रसगुल्ले, पंखा का पंखे और झंडा का झंडे बहुवचन है। तीसरा है अंत में आए लगाकर, जैसे कन्या कन्याएं, लघुकथा लघुकथाएं, दवा दवाएं, बाला बालाएं, कविता कविताएं, माला मालाएं, अध्यापिका अध्यापिकाएं, सभा सभाएं, कला कलाएं, माता माताएं, लेखिका लेखिकाएं, सरिता सरिताएं। और चौथा है अंत में आई ई को इया में बदलकर, जैसे ताली तालियां, गाड़ी गाड़ियां, गली गलियां, नदी नदियां, लड़की लड़कियां, नारी नारियां, साड़ी साड़ियां, कली कलियां, खिड़की खिड़कियां और कुर्सी कुर्सियां बहुवचन शब्द है इसका। पांचवा है स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में आए उ या औ के साथ आए लगाकर, जैसे वस्तु वस्तुएं, गौ गौएं, ऋतु ऋतुएं, भौ भौएं। और छठा है स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में आए या को या में बदलकर, चंद्र बिंदु लगा देंगे ऊपर। कुटिया कुटियां, चिड़िया चिड़िया, गुड़िया गुड़िया, चीटियां चीटियां, चुटिया चुटियां, चुईया चुईया, डिबिया डिबियां, पुड़िया पुड़िया, बिटिया बिटियां। और सातवां है अंत में आए आ उ एवं ऊ के साथ ओ लगाकर तथा ऊ को उ में बदलकर, जैसे शाखा शाखाएं, आलू आलुओं, योजना योजनाओं, गुफा गुफाओं, लता लताओं, सड़क सड़कों, भ्राता भ्राताओं, साधु साधुओं, वधु वधुओं और माता माताओं। आठवां है अंत में आई ई को ई में बदलकर तथा यों लगाकर, जैसे ताली तालियों, लाठी लाठियों, साड़ी साड़ियों, गाड़ी गाड़ियों, कली कलियों, लड़की लड़कियों, यात्री यात्रियों, अधिकारी अधिकारियों, रोटी रोटियों, नदी नदियों, मछली मछलियों और चाबी चाबियों। और नौवां है एक वचन शब्दों के अंत में लोग, जन, गण, वर्ग तथा वृंद लगाकर, जैसे गुरु गुरुजन, मजदूर मजदूर लोग या मजदूर वर्ग, भक्त भक्तजन, पाठक पाठक वर्ग, अध्यापक अध्यापक गण, छात्र छात्र वर्ग या छात्रगण, कर्मचारी कर्मचारी गण, अधिकारी अधिकारी वर्ग, लेखक लेखक गण, लेखक वृंद, युवा युवा लोग और युवा वर्ग। तीसरा है कारक।
अभी हमने लिंग वचन पढ़े, अब हम पढ़ेंगे कारक। बच्चों, भाषा को प्रभाव में बनाने के लिए आवश्यक है कि शब्दों का आपस में संबंध स्थापित किया जाए। आइए कुछ वाक्य पढ़ते हैं, जैसे पन्नाध्याय उदय सिंह बांस टोकरी सुलाकर उसे झूठी पतलों ढककर एक विश्वास पात्र सेवक महल बाहर भेज दिया। इस वाक्य का अर्थ स्पष्ट नहीं हो पा रहा है, क्योंकि उसमें कुछ ऐसी कड़ियां छूट गई हैं जिनके बिना शब्दों का आपस में संबंध नहीं जुड़ सका है। आइए इसे दोबारा पढ़ते हैं। पन्नाध्याय ने उदय सिंह को बांस की टोकरी में सुलाकर उसे झूठी पत्तलों से ढककर एक विश्वास पात्र सेवक के साथ महल से बाहर भेज दिया। इस वाक्य में जो शब्द आए हैं, ने, को, की, में, से, के साथ, से, ये सब क्या है? ये शब्दों का प्रयोग होने से सभी शब्द एक दूसरे से जुड़ गए हैं और सार्थक अर्थ दे रहे हैं। ये सार्थक अर्थ हमें कारक और उनके कारक चिन्हों के कारण समझ में आ रहा है। अर्थात अर्थात संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध क्रिया अथवा वाक्य के अन्य शब्दों के साथ जाना जाता है, वह कारक कहलाता है। अब जानेंगे हम कारक चिन्ह। जो शब्द संज्ञा और सर्वनाम के आगे लगकर क्रिया के साथ संबंध प्रकट करते हैं, उन्हें कारक चिन्ह या विभक्ति चिन्ह या परसक कहते हैं। कारक के भेद अब जानेंगे हम। कारक के आठ भेद होते हैं: कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक और संबोधन कारक। आइए एक एक करके इन्हें भी जान लेते हैं। सबसे पहले पढ़ेंगे कर्ता कारक। किसी कार्य को करने वाला कर्ता कारक कहलाता है। कर्ता कारक का कारक चिन्ह ने होता है, किंतु कभी-कभी इसमें चिन्ह का लोप भी हो जाता है, अर्थात चिन्ह गायब हो जाता है। सुहानी ने कविता सुनाई, अब तुम घर चले जाओ, तो इसकी पहचान कैसे की जाए? बच्चों, कर्ता कारक की पहचान करने के लिए वाक्य की क्रिया के साथ कौन या किसने लगाकर प्रश्न किया जाता है। उत्तर में जो प्राप्त होता है वही कर्ता होता है। दूसरा कारक है कर्म कारक, अर्थात वाक्य में क्रिया के व्यापार का फल जिस पर पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। कर्म कारक का कारक चिन्ह को होता है, किंतु इसमें भी कभी-कभी चिन्ह का लोप हो जाता है। ऐसे मौसी ने बच्चे को जूस दिया, सुधा ने पत्र लिख लिया। इसकी पहचान कैसे हो? कर्म कारक की पहचान करने के लिए वाक्य की क्रिया के साथ किसको या क्या लगाकर प्रश्न किया जाता है। उत्तर में जो प्राप्त होता है वही कर्म कारक होता है। और तीसरा कारक है करण कारक। जिस शब्द से क्रिया के साधन का बोध होता है उसे करण कारक कहते हैं। करण कारक के कारक चिन्ह से व के द्वारा है। जैसे सेब को चाकू से काटो, यह लिफाफा डाक के द्वारा आया। इसकी भी पहचान कैसे हो? करण कारक की पहचान करने के लिए वाक्य की क्रिया के साथ किसके या किसके द्वारा लगाकर प्रश्न किया जाता है। उत्तर में जो प्राप्त होता है वही करण कारक होता है। चौथा है संप्रदान कारक।
वाक्य में जिसके लिए कुछ किया जाए या जिसको कुछ दिया जाए, उसे संप्रदान कारक कहते हैं। संप्रदान कारक के कारक चिन्ह को व के लिए है। जैसे भिखारी को खाना दो, बाढ़ पीड़ितों के लिए चंदा जमा किया गया। इसकी पहचान करने के लिए, संप्रदाय कारक की पहचान करने के लिए वाक्य की क्रिया के साथ किसको या किसके लिए लगाकर प्रश्न किया जाता है। उत्तर में जो प्राप्त होता है वही संप्रदान कारक होता है। पांचवा है अपादान कारक। अर्थात संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से एक वस्तु का दूसरी वस्तु से अलग होने का भाव प्रकट हो, उसे अपादान कारक कहते हैं। अपादान कारक का कारक चिन्ह से अलग होने के अर्थ में होता है। जैसे गंगा हिमालय से निकलती है, मौसी जी दिल्ली से आ गए। इसकी पहचान करने के लिए, अपादान कारक की पहचान करने के लिए वाक्य की क्रिया के साथ किससे लगाकर प्रश्न किया जाता है। उत्तर में जो प्राप्त होता है वही अपादान कारक होता है। छठा है संबंध कारक। बच्चों, वाक्यों में जब किसी संज्ञा या सर्वनाम का संबंध किसी अन्य संज्ञा या सर्वनाम से प्रकट होता है तो उसे संबंध कारक कहते हैं। संबंध कारक के कारक चिन्ह काके की रारेरी होते हैं। जैसे यह लवली का घर है, वह मेरी पुस्तक है। इसकी पहचान कैसे हो? संबंध कारक की पहचान करने के लिए वाक्य की क्रिया के साथ किसका या किसकी लगाकर प्रश्न किया जाता है। उत्तर में जो प्राप्त होता है वही संबंध कारक होता है। और सातवां है अधिकरण कारक। वाक्य में जो शब्द क्रिया के आधार का बोध कराता है उसे अधिकरण कारक कहते हैं। अधिकरण कारक के कारक चिन्ह मैं व पर है। जैसे चिड़िया घोंसले में बैठी है, रघु छत पर खेल रहा है। इसकी पहचान करने के लिए, अधिकरण कारक की पहचान करने के लिए वाक्य की क्रिया के साथ किसमें या किस पर लगाकर प्रश्न किया जाता है। उत्तर में जो प्राप्त होता है वही अधिकरण कारक होता है। आठवां और अंतिम कारक है हमारा संबोधन कारक। वाक्य में जिस शब्द का संबंध क्रिया के साथ नहीं होता बल्कि अपना एक स्वतंत्र अस्तित्व होता है उसे संबोधन कारक कहते हैं। इस शब्द का प्रयोग किसी को पुकारने या संबोधित करने के लिए होता है। जैसे कि हे भगवान मेरी रक्षा करो, अंकुर इधर आओ। तो ये क्या है इसमें? हे भगवान और अंकुर जो है वो संबोधन कारक है। तो चलिए बच्चों, कर्म कारक और संप्रदान कारक में अंतर एक बार जान लेते हैं। बच्चों, कर्म कारक और संप्रदान कारक दोनों में ही को कारक चिन्ह का प्रयोग होता है, किंतु वाक्य में जहां कर्म पर क्रिया का फल पड़ता है वह कर्म कारक तथा जहां देने का भाव होता है वह संप्रदान कारक होता है। जैसे मुरारी ने कुत्ते को मारा, कर्म कारक। विनय ने रोहित को पुस्तक दी, इसमें देने का भाव है तो संप्रदान कारक है। आगे करण कारक और अपादान कारक में अंतर जान लेते हैं। करण कारक और अपादान कारक दोनों में ही से कारक चिन्ह का प्रयोग होता है, किंतु करण कारक में से कारक चिन्ह का प्रयोग क्रिया के साधन के लिए होता है, जबकि अपादान कारक में से कारक चिन्ह द्वारा अलग होने का भाव प्रकट होता है। जैसे मामा जी बस से आए हैं, यहाँ पर साधन है तो करण कारक है। रोहन वृक्ष से आम तोड़ रहा है, इसमें अलग होने का भाव है। आम वृक्ष से टूटकर अलग हो रहा है तो अपादान कारक आएगा। बच्चों, आपके अभ्यास के लिए हम इस अध्याय को एक बार दोहरा लेते हैं। पुरुष अथवा स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्दों को लिंग कहते हैं। लिंग के दो भेद होते हैं, पुल्लिंग तथा स्त्रीलिंग। शब्द के जिस रूप से उसके एक या एक से अधिक होने का पता चलता है उसे वचन कहते हैं। वचन के दो भेद होते हैं, एक वचन तथा बहुवचन। संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध क्रिया अथवा वाक्य के अन्य शब्दों के साथ जाना जाता है वह कारक कहलाता है। कारक के आठ भेद होते हैं, कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक तथा संबोधन कारक। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों ये अध्याय आपको समझ में आया होगा। इसमें हमने लिंग, वचन और कारक सबके बारे में विस्तार पूर्वक जाना और उनसे नए नए शब्दों का निर्माण करना भी जाना। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।